अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, मैं टॉपिक का नाम है urinary system, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। Urinary system के कुछ कंपोनेंट्स हैं, जैसे kidneys, Ureters, urinary bladder और urethra से मिलकर बनता है, जिसका नाम कि urinary system है। पहले बात करते हैं किडनी की। किडनी की शेप है बीन शेप्ड है। वेट इसका less than one percent over body weight है। हमारे जिस्म के लिहाज से जो टोटल वेट है उसके वन परसेंट से भी कम जिसका वजन है उसका नाम क्या किडनी है। लेंथ बारह सेंटीमीटर है, विड्थ इसकी छः सेंटीमीटर और थिकनेस चार सेंटीमीटर है। किडनी को ब्लड सप्लाई जो देता है उसका नाम रेनल आर्टरी है, और किडनी से जो ब्लड लीव करता है, जो लेकर जाती नाली है, उसका नाम रेनल वेन है। हमारे अगर एक हार्ट बीट के ऊपर जो ब्लड रिसीव होता है किडनी को वो ट्वेंटी परसेंट है, मतलब एक दिल की धड़कन पर जो टोटल पूरी बॉडी में जो ब्लड जाता है, सप्लाई होता है, उसमें ट्वेंटी परसेंट जो ब्लड है वो किसके पास जाता है, किडनी के पास जाता है। एक किडनी के पास टेन परसेंट है, एक किडनी के पास टेन परसेंट, दोनों को मिला के कितना बन गया, टेन ट्वेंटी परसेंट बन गया। रोल किडनी का क्या है, क्लियरिंग ऑफ ब्लड है, जो ब्लड को क्लीन करना ये किडनी का काम है, और फॉर्मेशन ऑफ यूरिन करना ये किडनी का काम है। ग्लैंड जो किडनी के ऊपर मौजूद है उसका नाम एड्रीनल ग्लैंड है। आप देख सकते हैं ऊपर वाली सरफेस की कॉन्वेक्स है और नीचे वाली अंदर वाली कौन सी होती है, कॉन्केव है। वैसे किडनी के दो पार्ट्स हैं, बाहर वाला कोर्टेक्स होता है और अंदर वाला मेडुला होता है। इसकी जो मेम्ब्रेन है इसको नाम दिया जाता है रेनल पेरिटोनियम कहा जाता है, और आपको नजर आते हैं इसके अंदर पायरामिड्स होते हैं, और जहां पे सारी ब्लड वेसल दाखिल होती है, जहां पे पेल्विक दाखिल होती है, उसको नाम देते हैं हाइलस, जो कि डीप नोच है, एक अंदर वाला एक गहरा सा निशान है, इसको हाइलस का नाम दिया जाता है। ये पेल्विक की पहचान क्या है, ये सेंट्रल कैविटी का नाम दिया जाता है। ये ब्रॉड पार्ट ऑफ ureter है, ureter का जो बड़ा सा हिस्सा ना, ये ब्रॉड पार्ट, इसको पेल्विक का नाम दिया जाता है। फंक्शनल यूनिट जो किडनी का वो नेफ्रॉन है, जो कि मिलियंस की तादाद में किडनी के पास होता है, और किडनी का जो कलर है वो डार्क रेड कलर होता है। मैं बात करने लगा हूं इसके कंपोनेंट की। किडनी हमने बता दी है, ureter, urinary bladder और urethra, ये तीन कंपोनेंट रह चुके हैं। ureter क्या है, एक नाली है, और ये नाली कहाँ से आती है, किडनी से आगे की तरफ निकलती है, जो यूरिन को लीव करती है किडनी थ्रू डक्ट। ऐसी डक्ट का नाम क्या है, ureter है, जो अट्ठाईस सेंटीमीटर है। ये दो नाली हैं, आगे जाके देखें इसकी जो ओपनिंग है इसको ureter ओरिफाइसिस कहते हैं, मतलब जो ओपनिंग ऑफ ureter है इसको ओरिफाइसिस कहते हैं। सारा यूरिन किडनी से urinary bladder की तरफ लेकर आने वाली नाली का नाम क्या है, ureter है। अब urinary bladder क्या करता है, ये पियर शेप्ड है, नाशपाती की शक्ल का आपको नजर आता है urinary bladder है, जो टेम्परेरी स्टोर करता है किसको बेटा, यूरिन को। और कितना स्टोर करता है, ज़ीरो पॉइंट फाइव से लेके वन लीटर तक यूरिन को स्टोर करने की खासियत है, जिसका नाम है urinary bladder है। इसके बाद जो आने वाली नाली है उसका नाम है urethra. ये यूरिन को लीव करती है, ये आगे लेके जाती है, ब्लैडर से निकाल के आगे की तरफ लेके जाना, आगे वाली जो नाली है उस डक्ट को नाम देते हैं they are called urethra, मतलब urine leave from urinary bladder through duct. तो ऐसी नाली का नाम क्या है, they are called urethra है। अगर इसका साइज की बात की जाए तो फीमेल के अंदर urethra की जो साइज है वो दो से लेके तीन सेंटीमीटर है, और मेल के पास इसकी ट्वेंटी सेंटीमीटर होती है urethra का साइज।
एक टर्म है जिसका नाम है माइक्टूरेशन। माइक्टूरेशन का मतलब है empty of urinary bladder from urine. जब Urinary Bladder खाली हो जाता है तो खाली होने के बाद आप इसको नाम देते हैं माइक्टूरेशन हो गया। माइक्टूरेशन का मतलब एम्प्टी हो चुका, खाली हो चुका urinary bladder, they are called micturition है। जज़ाकल्लाह खैर।